हेलो दोस्तों, आज हम मोस्ट इंपोर्टेंट ईडियम्स करने वाले हैं। ये 2019 के सीजीएल और सीएचएसएल की जो नई हैं वो सभी इसमें आ गई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। टाइम एंड अगेन मीन्स बार बार, ऑफन जो कई बार होता है उसे बोलते हैं हम time and again. Tit for tat जैसे को तैसा, पता ही होगा आपको। टू एक्सेप्ट द गंटेल्ट, सभी चुनौतियों को स्वीकार कर लेना, to accept challenges. To add fuel to the fire means क्या होता है, आग में घी डालना, मीन्स किसी भी काम को और ख़राब कर देना। वर्जन द डिफ़िकल्ट सिचुएशन या make thing worse. To air dirty linen means public affairs को बात करना, ठीक है, पब्लिक अफेयर्स की बात करना कहीं पर। टू एंगल, टू एंगल में क्या यानी क्या होता है, किसी को जाल में फंसा लेना। टू एंगल मीन्स किसी को जाल में फंसा लेना। To be all at sea means confusion की स्थिति में होना, जब सी में जाएँगे तो कैसे हो जाएँगे हम, कंफ्यूज हो जाएँगे कि कहाँ जाना है। To be all ears means attentive रहना, ठीक है, ध्यान लगाकर सुनना किसी चीज़ को। To be always at one's beck and call, किसी के भी बुला बुलावे पर जा चले जाना, ठीक है, किसी के भी, जैसे आपको किसी ने बुलाया है तो आप उसके कॉल पर जा रहे हो, मीन्स किसी के इशारे पर नाचना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा be at home. To be at home means क्या होता है, एक ऐसी स्थिति में जब हम बड़े ही कंफर्ट फील करें, ठीक है, आराम से होना, to be at home. To be devil's advocate, devil's advocate means क्या होता है, खोट निकालने वाला। A present a counter adjustment just for the sake of it, एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों में क्या निकालता है, खामियाँ निकालता है, उसे बोलते हैं हम to be devil's advocate. To be down to earth, to be realistic, वास्तविकतावादी होना, ठीक है, सरल या सच्चा या ईमानदार होना। To be fair and square, to be honest, ठीक है, ईमानदार व्यक्ति होना। To be in a fix, उलझन में होना। To be in a fix means in a difficult situation में होना। To be in a fix means difficult situation में होना या फिर in a puzzling state. To be in a quandary, to be in a quandary यानी क्या होता है, एक बुरी स्थिति में हो जाना या फिर दुविधा में पड़ना, ठीक है, दुविधा में होना मतलब क्या होता है, to be in a quandary. To be on cloud nine, to be on cloud nine means सातवें आसमान पर होना, ठीक है। To be in a extreme happy, to be on cloud nine, ठीक है, क्लाउड नाइन। नेक्स्ट है हमारा to be taken aback, surprise हो जाना, ठीक है, पूरी तरह हक्का बक्का रह जाना। To be taken aback, surprise रह जाना। To be thrown in at the deep end, नौसिखियों को मुश्किल काम देना, ठीक है। To be thrown at the deep end, to be thrown in the in at the deep deep end मतलब क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को या फिर कोई नौसिखिया को, नो वॉइस या नूब बोलते हैं हम जैसे, उसे बहुत ही ज़्यादा कठिन काम दे देना। To be tight lipped, to be tight tight lipped यानी क्या होता है, अपने लिपों को टाइट करके रखना, मतलब शांत रहना, ठीक है, मुंह सिंगल, चुप रहना बिल्कुल। To be under the weather means unhealthy होना, ठीक है, फील सिक होना, तो उसे बोलते हैं हम बीमार होना या फिर सिक होना। टू अंडर द वेदर मतलब वेदर की चपेट में आ जाना। To beat the dead horse, निरर्थक प्रयास करना। To beat a dead horse मतलब क्या होता है, निरर्थक प्रयास करना। टू बी अ रिट्रीट यानी होता है दुम दबाकर भाग जाना। टू बी अ रिट्रीट यानी होता है रिट्रीट कर लेना, ठीक है, वापस अपने विड्रॉ कर लेना अपने पैरों को। कहीं जा रहे हो आप, कोई काम कर रहे हो, उससे पहले आप क्या कर रहे हो, विड्रॉ कर रहे हो। To beat about the bush यानी घुमा फिरा कर बातें करना, ठीक है, इधर उधर की बातें करना बिना विदाउट हम जो मेन टॉपिक पे बात करनी है उस पर बात ना करते हुए घुमा फिरा कर बात करना। To beat the air, to beat the air यानी क्या होता है, व्यर्थ प्रयत्न करना। एयर को आप पीट सकते हो नहीं पीट सकते, तो to beat the air means to make effort that are useless. To beat the rap, ठीक है, बरी हो जाना। To be acquitted of a crime, acquitted यानी क्या होता है, मुक्त हो जाना। To be acquitted of a crime, to beat the rap means to be acquitted of a crime. To to bid defiance और डिसगार्ड रेगलेसली, आज्ञा का उल्लंघन करना। To bid defiance mean defiance यानी क्या होता है, विरोध में चले जाना एक तरह से, मीन्स क्या करना, उल्लंघन करना। To blaze a trail, to blaze a trail यानी क्या होता है, नई राह दिखाना। To blaze a trail, blaze यानी चमकता हुआ, ठीक है, a trail, blaze a trail मतलब एक ऐसी जगह दिखाना जहाँ से क्या हो, कोई आशा की किरण नज़र आए। To blaze a trail. To blow hot and cold, देखो ब्लो हॉट भी लिखा है कोल्ड भी लिखा है, तो मतलब क्या होता है, आ, पल में तोल पाना, मतलब कहीं कहाँ कभी भी कहाँ ना करना, पता नहीं क्या है ये, इसमें देखते हैं। To be friendly and unfriendly manner, ठीक है, ब्लो हॉट देख लो, गर्म भी हो रहा है और कोल्ड भी, मतलब अच्छा भी हो रहा है बुरा भी हो रहा है, ठीक है, एक ही भाव होना, ठीक है, गर्म मतलब गुस्सा भी हो सकता है एक ही भाव में, एक ही टाइम पे ही, और एक ही टाइम पे आ, मतलब खुशी भी रह सकता है, फ्रेंडली भी रह सकता है। To bring to light, to reveal कर देना। To burn all bridges, to destroy all relationship, ठीक है, ऑल रिलेशन को डिस्ट्रॉय कर देना। To burn all bridges, to burn one's fingers, to suffer financial problem, to burn one's fingers, to suffer financial losses, ठीक है, यदि आपकी उंगलियां जल गई तो आपको क्या होगा, आप कमा नहीं पाओगे, आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम या लॉसेस होंगे। To burn the candle at both ends, work hard, ठीक है, दोनों हाथों से क्या करना, कैंडल जलाना मीन्स वर्क हार्ड करना, ठीक है, बहुत ज़्यादा मेहनत करना। To burn the midnight oil, to work till very late in the night, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना, दिन रात काम करना, ठीक है। To burn the midnight oil. To call a spade a spade, to be frank, ठीक है, टू बी फ्रैंक स्पष्ट रूप से कह देना। To call a spade a spade क्या होता है, बिल्कुल स्पष्ट रूप से कह देना। To catch up with, to come to their level, ठीक है, कैच अप मतलब मतलब क्या होता है, तालमेल बैठाना किसी व्यक्ति से, ठीक है, कैच अप, कैच अप करना। To to clear the decks means remove obstructions, means जितनी भी परेशानी है उससे छुटकारा पाना। To clear the decks. To clip one's wings means किसी के फ्रीडम को दबा कर रखना, ठीक है, किसी के फ्रीडम को दबा कर रखना, उसके जो विंग्स हैं, उसके पंख हैं, उस पर क्या लगा देना, क्लिप लगा देना, तो वो उड़ ना सके, जिससे कि। To come clean, to to come clean यानी क्या होता है, to make a honest disclosure, पूरी सच्चाई बता देना। टू कम क्लीन, पूरी तरह क्लीन है, ठीक है, टू कम क्लीन मीन्स पूरी सच्चाई बता देना। To cudgel one's brains means think hard, बहुत ज़्यादा सोचना, ठीक है, विचार लगाना। जब आप पेपर दोगे तो आपको टू क्रूजल वंस ब्रेन्स करना पड़ेगा। To cut a long story, संक्षिप्त में कहना। To cut a long story यानी संक्षिप्त में कह देना। To cut both ends, to argue in support supports of both sides, दोनों पक्ष की तरफ से क्या होना, समर्थन होना, ठीक है। To cut my teeth on, to gain experience, ठीक है, to cut my teeth on यानी क्या होता है, gain experience. To cut one short यानी होता है टू इंटरप्ट वन, ठीक है, बीच में किसी व्यक्ति को टोक देना। टू कट वन शॉर्ट यानी किसी को बीच में तोड़ देना। To cut one's coat according to one's cloth.
Live within one's means मतलब जितनी आपको आवश्यकता है उतना ही काम कीजिए, उससे ज़्यादा मत कीजिए खर्च, ठीक है। To cut the crackle, to stop talking and start working, बात बंद करके काम शुरू करना। आपको बातें मीन्स फालतू की बातें करते हुए आपको किस पर काम पर फोकस करना है। To cut the crackle. To die in harness यानी to continue occupation till death, काम करते हुए मर जाना। To die in harness means काम करते करते मर जाना। हमारे सिपाही टू डाई इन हार्नेस करते हैं मीन्स काम करते करते मर जाते हैं। To doctor the account, to doctor the accounts, to manipulate the account मतलब खाते को हेरा फेरी करना। To doctor, doctor the account, doctor क्या करेगा, आ, खाते में हेरा फेरी करेगा। तो डॉक्टर द अकाउंट मीन्स क्या करना, मैनिपुलेट द अकाउंट मीन्स खाते को ख़राब करना या फिर हेरा फेरी करना उसमें। To draw the long, long bow, to exaggerate, to draw a long bow means बड़ा चढ़ाकर कहना। To draw a long bow यानी क्या होता है, किसी चीज़ को बड़ा चढ़ाकर कहना। मैं बहुत ज़्यादा स्पीड में करा रहा हूँ, इस वजह से थोड़ा बहुत बोलने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप इसे माइंड मत कीजिएगा। To eat a humble pie, to eat a humble pie यानी नाक रगड़ना, हार मानना। To, to eat a humble pie यानी क्या होता है, टू एक्सेप्ट डिफीट, डिफीट हासिल कर लेना मीन्स आपको बहुत ही अपमानित फील होना, ठीक है, या तो फिर और नाक रगड़ना हार मान लेना, ठीक है। ह्यूमिलेट, ह्यूमिलेशन मीन्स क्या होता है, अपमानित होना। To eat a humble pie. To eat one's own word मतलब अपने शब्द वापस ले लेना, ठीक है। Force to retreat one's own statement. To end in smoke, to end in smoke यानी बर्बादी की कगार पर होना, ठीक है, कोई परिणाम न निकलना या फिर बर्बादी की कगार पर होना। To explore every avenue, to try every opportunity, to explore every avenue. आपको जितने भी फॉर्म आते हैं उनमें आपको फॉर्म डालना चाहिए, जिससे क्या होगा, आपको मतलब हर, हर पर, हर अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा मिलेगा, हर संभव अवसर ढूंढना पड़ेगा आपको उसमें, ठीक है। To feel at home, to be comfortable फिर से आ गया। To fight tooth and nail, full force के साथ लड़ना किसी चीज़ से, ठीक है। Full, to fight tooth and nail, जी जान लड़ाकर लड़ना या फुल फोर्स से लड़ना। To fish in troubled water, जब फिश ट्रूबल वाटर में होगी तो क्या होगी, या फिर परेशानी में होना। To make a profit and disturbance, ठीक है। To fish in a troubled water, to make a profit out of disturbance, ठीक है। जब कोई डिस्टर्बेंस में हो तो उसका क्या ले लेना, प्रॉफिट ले लेना या फिर दुविधा में होना, फिश और ट्रूबल्ड वाटर। और flogging a dead horse मतलब क्या होता है, एक फालतू की चीज़ पर अपनी एनर्जी लगाना, waste energy on the unalterable situation, जिसे बदला नहीं जा सका उस चीज़ पर आप एनर्जी लगा रहे हो। To foam at one's mouth, to get very angry, किसी को मुंह भर लेना, ठीक है, ऐसे मुंह फुला लेना, ठीक है। तो उस टाइप में at foam at one's mouth यानी क्या होता है, आग बबूला हो जाना, क्रोधित हो जाना। To gather roses only, to gather roses only मतलब जीवन के सुख लेना केवल, ठीक है। Gather roses only means to seek all enjoyments of life. To get away with यानी टू एस्केप फ्रॉम समथिंग, बच निकलना किसी चीज़ से। टू गेट कोल्ड फीट, घबराहट होना। टू गेट कोल्ड फीट यानी क्या होता है, घबराहट होना। नेक्स्ट है to get into hot water, जब आप हॉट वाटर में जाओगे क्या हो जाओगे, ट्रूबल में फंस जाओगे, ठीक है, मुसीबत में पड़ जाओगे, दुविधा में पड़ जाओगे। To get more kicks than half piece, harsh treatment than rewards, अत्याचार करना। To get more kicks than half pieces, harsh treatment and then rewards, ठीक है। या तो क्या करो, अत्याचार करना, बहुत ही ज़्यादा क्या करना, किक्स मारना, ठीक है। किक्स क्या होती हैं, लातें मारना, ठीक है। तो हाफ़ पेंस मीन्स उसके ऊपर अत्याचार करना। To get one's own back, to get one's revenge, जो आपके पीछे किसी ने धोखा दिया आपको तो आप क्या लोगे, उससे रिवेंज करोगे। To get one's own back. To get wind, come to know. To get wind यानी होता है गुप्त जानकारी मिलना। गेट टू गेट विंड यानी क्या होता है, कोई भी हिडन हिडन बात या कौन सी जो छुपी हुई चीज़ होती है उससे प्राप्त कर लेना, ठीक है। To gird up the the loins, to gird up the loins means to prepare for hard work. To gird up the loins, to gird up the loins यानी क्या होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने के लिए तैयार होना, ठीक है, या फिर कमर कस लेना एक तरह से। To give the devils his due, ठीक है, डेविल्स हिज ड्यू, डेविल का ड्यू मीन्स बुरे की भी प्रशंसा करना, जो डेविल है मतलब भूत पिशाच है उसकी भी क्या कर रहे हो आप, प्रशंसा कर रहे हो। To give the slip, to escape हो जाना, ठीक है। To give the slip means चंगुल से निकल कर भाग जाना, टू या फिर एस्केप हो जाना, भाग जाना कहीं से, to give the slip. Next है हमारा to go back on the drawing board, फिर से प्लान करना, ठीक है। To go to the drawing board यानी क्या होता है, to back to the drawing board means फिर से प्लान करना। To go off the air, ठीक है, जब आप आ, क्या बोलते हैं एयर में जाओगे तो आप क्या करोगे, प्रसार है, to go off the air, ठीक है। और एक और भी होता है एयर से रिलेटेड, जिसका मतलब क्या होता है, go to air means puzzle हो जाना, ठीक है, फालतू की मेहनत करना। Beat the air, sorry beat the air मतलब क्या होता है, फालतू का निरर्थक प्रयास करना। तो यहाँ पर ये दूसरा दिया है to go off the air means क्या होता है, प्रसारण करना किसी चीज़ का। टू गो स्कॉट फ्री मतलब बच निकलना, ठीक है, बलि का बचरा बकरा होता है ना, स्कॉट फ्री क्या होता है, बलि का बकरा, तो टू गो स्कॉट फ्री मतलब बच कर निकल जाना कहीं से बिना दंड लिए। To go the whole hog, to do completely, to the whole hog पूरी तरह से, ठीक है, completely. To go to somebody's head, किसी को आ, किसी के मन में रहना, ठीक है। To go to somebody's head मतलब to make someone dizzy और स्लाइटेड ड्रंक, मतलब किसी के आ, मन में बोलना, ठीक है, इसका सही हो जाएगा सर चढ़ाना किसी व्यक्ति को। टू हेल फ्रॉम यानी होता है to come from, to hail from यानी होता है to come from, to hail from means जो कहीं से आया हुआ होता है, ठीक है, उत्पन्न हुआ होता है, टू हेल फ्रॉम, ठीक है, to hail from. The to hammer out यानी होता है to arrive at the at an agreement, to arrive an agreement यानी होता है निर्णय या समझौते पर पहुंचना। टू हैंग टुगेदर एक दूसरे के साथ जुड़े रहना, ठीक है। To hang together means to be connected with each other. To have a blast, to have a good time, ठीक है, to have a blast, blast होने वाला है, ठीक है। अब जब आपका एग्जाम निकलेगा तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा क्या होगा, गुड टाइम्स आने वाला है, ठीक है। To have a blast. To have a jaundiced eye, jaundiced, ठीक है, जॉन्डिस आपने सुना होगा, तो इसका मतलब क्या होता है, दृष्टि होना, दृष्टि होना, टू बी प्रीजुडिसाइड होना, पक्षपात दृष्टिकोण होना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा to have an axe to grind means अपना सेल्फिश मोटिव होना, ठीक है, अपना खुद का इरादा होना, केवल अपने लिए, अपने लिए सोचना, ठीक है, उसे बोलते हैं हम to have an axe to grind. To have at one's finger finger tips मतलब किसी की कोई आपसे बोले आपको वो करना ही होगा, ठीक है। To have at one's finger tips. Next हमारा टू हैव मतलब दूसरों की उंगलियों पर नाचना, ठीक है। To have bitten off more than you can chew, to have try to do something which is too difficult means क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रयास करना। To have bitten off more than you can chew मतलब बहुत ज़्यादा प्रयास करना, अपनी क्षमता से अधिक कार्य करने की कोशिश करना, ठीक है। जैसे कि मैं अभी इतनी जल्दी में इतनी सारी वीडियो, इतने सारे ईडियम्स कराने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, वही कर रहा हूँ मैं। To have a second thought है ना, टू रिकन्सिडर करना, पुनः विचार करना। To have something on the brain, to be obsessed with something, दिमाग में किसी चीज़ का जुनून होना। To have something on the brain, ठीक है, ब्रेन में आपके किसी भी चीज़ को करने का क्या होता है, एक जुनून होता है, उसे बोलते हैं to have something on the brain. To have something up one sleeve, to have a secret plan means अपने गुप्त योजना होना, ठीक है, एक अल्टरनेटिव प्लान होना। To have the gift of the gab यानी क्या होता है, टैलेंट ऑफ स्पीकिंग, ठीक है, बोलने की कला, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बोलता है उसे बोलते हैं to have the gift of the gab. To have a sigh of relief, to suddenly feel very happy because something unpleasant has not happened और हैज़ एंडेड, राहत की सांस भरना। To have a slight of relief मतलब एक, एक रिलीफ की एक बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, रिलीफ होना, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा। To have a see sigh of relief, राहत मिल जाना किसी चीज़ से। To his heart's content अब मच एज ही वांटेड, मतलब कंटेंट होता है संतुष्ट होना। To to his heart content means क्या होता है, अपना जो आपने चाहा हो वो मिल जाए उसे बोलते हैं to his heart's content. To hit below the belt, to attack unfairly, to attack unfairly है to hit below the belt. To hit the jackpot, jackpot मिल जाएगा तो क्या हो जाएगा, आप बहुत अमीर हो जाओगे या फिर किस्मत का तारा चमक उठना। नेक्स्ट है हमारा tit to hit the road, to hit the road यानी क्या होता है बिगिन वंस जर्नी, मतलब अपनी जो यात्रा है उसे चालू कर देना, ठीक है, to hit the road. Next है हमारा to hit the sack, to hit the sack यानी होता है सोने के लिए तैयार हो जाना। इसे याद कर लीजिए, ये कम से कम तीन बार रिपीट हुआ है। टू हिट the sack, सोने के लिए तैयार हो जाना। To hold a brief for support someone cause, किसी का समर्थन करना। To hold a brief for, किसी का समर्थन करना। टू जज a book by its cover, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है किसी को भी बिना सोचे समझे नहीं परखना, ठीक है। To jump to the bandwagon, to follow popular trends, बहती गंगा में हाथ धोना, ठीक है। To jump on the bandwagon means कोई काम कर रहा है तो मतलब कोई यदि परेशानी है तो उसी से कुछ पैसे वगैरह ले लेना, तो जंप ऑन the band को हो जाएगा। To keep an eye on, to keep an eye on क्या होता है टू बी कैजुअल, मतलब अपनी आँखें गड़ाए रखना किसी भी चीज़ पर, नज़र देखे रखना, ध्यान लगाए रखना किसी भी चीज़ पर। To keep body and soul together, to manage to live, to have a just enough to sustain, गुजर बसर करना एक तरह से अपना। To keep body and soul together means किसी तरह अपनी गुजर बसर करना। To keep in absence in a state of suspicion, ठीक है, टू कीप इन एब्सेंस यानी क्या होता है सस्पेंस की स्थिति में होना, ठीक है, तो ठंडे बस्ते में रखना, फालतू की चीज़ें टालना, ठीक है। कीप इन एब्सेंस यानी क्या होता है in state of suspense, suspense बनाना, सस्पेंस थ्रिलर मूवियाँ होती है ना, तो कीप इन एब्सेंस।